नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे उन लोगों की पर्सनैलिटी ट्रेट्स के बारे में जिनका जन्म किसी भी महीने की 26 तारीख को हुआ है। Two plus six is equal to eight means कि न्यूमरोलॉजी में इनका रूलिंग प्लेनेट सैटर्न यानी शनि है। साथ ही दो और छः दोनों ही फीमेल नंबर्स हैं। इस तारीख में नंबर टू वाटर को रिप्रेजेंट करता है और नंबर सिक्स मेटल को, इसलिए ऑब्वियसली दोनों ही एक दूसरे के दुश्मन हैं, क्योंकि मेटल को अगर पानी में रखेंगे तो जंग लगना तय है। इसी प्रकार दो एनिमी नंबर्स का एक ही जगह एक साथ बैठना इनकी लाइफ को काफ़ी संघर्षपूर्ण बनाता है। इनका स्वभाव काफ़ी रिजिड होता है। ओवर एक्साइटमेंट में ये लोग कोई बेहद अजीब सी ज़िद पकड़ लेते हैं और फिर अपनी पूरी जान लगाकर उस पर काम करते हुए तब तक चैन से नहीं बैठते जब तक उसमें कामयाब ना हो जाएं। ये बहुत खर्चीले होते हैं, इसीलिए साधारण से दिखने वाले सोर्सेज के ज़रिए बहुत बड़े अमाउंट में पैसा और प्रॉपर्टी भी बना लेते हैं। इनका नेचर ज़िद्दी, loving, caring, diplomatic, romantic, deep knowledge और थोड़ा लथार्जिक भी होता है। ये लोग किसी भी चीज़ को सिर्फ ऊपरी तौर पर देखकर ही एक्सेप्ट नहीं कर लेते, बल्कि इन डेप्थ जाकर ये डिसाइड करते हैं कि क्या सही है और क्या गलत। हड्डियों, दांतों, डायबिटीज़, दिमागी परेशानी और पैरों से जुड़ी दिक्कतें समय समय पर इन्हें फेस करनी पड़ती हैं। इनके लिए बेस्ट करियर ऑप्शंस हैं dentist, iron ore, coal mining, oil refinery, sugar mill, dairy products और पॉलिटिक्स। फ्रेंड्स, क्योंकि शनि ग्रह एक स्लो मोशन प्लेनेट है, इसी कारण इन्हें लाइफ में सब कुछ बहुत लंबे इंतज़ार और मेहनत से ही मिलता है। या हम इसे कुछ इस तरह से कह सकते हैं कि किसी भी चीज़ को पाने का सारा क्रेज़ ही ख़त्म हो जाए तब वो चीज़ मिलना, क्योंकि शनि को न्याय का कारक माना गया है, जो सब कुछ नाप तोल कर ही एक सही और डिज़र्विंग कैंडिडेट को ही फल देता है। इन लोगों को विशेष तौर पर झूठ बोलने और आलस करने से पूरी तरह बचना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे न्यूमरोलॉजी, एस्ट्रोलॉजी और वास्तु से जुड़ी कुछ नई और इंटरेस्टिंग जानकारियों के साथ। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करने के लिए धन्यवाद।